तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। ऐसे ही मैं आपके लिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमेशा आपके लिए वीडियो लेकर के आता रहता हूँ विथ वॉइस के साथ, हमेशा आपके लिए प्रैक्टिकल ये वीडियो लेकर के आता रहता हूँ मैं फ्रेंड्स। तो ऐसे ही मैं बात करते हुए एक वीडियो और लेकर के आया हूँ आपके लिए। और ये आप जैसा कि जानते ही हैं, सैमसंग का एक जे टू अठारह मॉडल है, ये एक जे टू फ़ोन है, जो कि आपने कई सारे वीडियो तो देखी है। मैं यहाँ पे विद प्रैक्टिकल आपके साथ लेकर के आता हूँ। इसमें गूगल अकाउंट लगा हुआ है, एफ आर पी लगा हुआ है फ्रेंड। तो हम इसके एफ आर पी को हम रिमूव करेंगे बहुत ही ईजी तरीके से। मैं आपको विथ वॉइस के साथ बताऊंगा सारा चीज़ कि आप कैसे बहुत ही ईजी तरीके से इसको FRP Bypass कर सकते हैं। तो उससे पहले फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे नए Notification आपको तुरंत मिलेंगे। तो I hope हमारी जो वीडियो होती है आपको बहुत हेल्पफुल होती है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे एफ आर पी लगा हुआ है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन नहीं आ रहा है, मतलब इसमें गूगल अकाउंट लगा हुआ है फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको स्टेप बाय स्टेप मैं करके दिखाने वाला हूँ, कोई भी स्किप नहीं करूँगा। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, यहाँ पे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लें Smart Telecom को, जिससे कि आपको प्रॉपर मिल सके हर एक नई वीडियो। और अगर आपको इस हार्डवेयर Software एमएमसी का कोर्स करना है तो आप हमारे Asia Telecom को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको डीपली नॉलेज मिलेगी। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको वाईफाई कनेक्ट कर देना है। मैं यहाँ पे फुल स्टेप आपको बताने वाला हूँ विथ लाइव प्रूफ। तो आपको यहाँ पे तीन बार इसको क्लिक करना है, थ्री टाइम आपको टैब को क्लिक करना है। यहाँ पे आपका टॉक बैक खुल जाएगा। टॉक बैक में आपको एल बनाना है, एल क्योंकि मैं सारा आपके साथ बोल करके वॉइस के साथ बना रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे टॉक बैक सेटिंग पे जाना है फ्रेंड। जैसे आप इस सेटिंग पे आ जाएंगे उसके बाद आपको फिर से थ्री टाइम आपको प्रेस कर देना है, जिसमें आपका टॉक बैक ऑफ हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा टॉक बैक ऑफ हो चुका है। अब हमें सिंपली जाना है कहाँ पे है, हेल्प एंड फीडबैक पे जाना है। हेल्प एंड फीडबैक पे जाना है फ्रेंड। हेल्प एंड फीडबैक में जाने के बाद, क्योंकि मैं जो वीडियो बना रहा हूँ आपको जेन्युइन वीडियो बना रहा हूँ फ्रेंड्स, जिससे कि आपको वॉइस के साथ समझ में आए। तो यहाँ पे आप सेकंड देख सकते हैं get start with voice access. तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप उसको क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपको यूट्यूब पे जाना है, यूट्यूब के उसमें जाना है फ्रेंड। तो हम यूट्यूब देख लेते हैं। तो आपको फर्स्ट वाले पे जाना है, अबाउट स्विच ऑफ एसेस एंड्रॉयड पे आप चले जाएंगे। मैं कोई भी इसके वीडियो नहीं बना रहा हूँ। आप इस पर क्लिक करेंगे स्किप करने, क्योंकि आपको यूट्यूब खोलना है। यूट्यूब के लिए भी काफ़ी सारे वीडियोस हमने बनाए। तो फ्रेंड्स गूगल में आपको जाना है और लिखना है एपेक्स लॉन्चर। इसमें आपको जो डाउनलोड करना है फ्रेंड्स, वो आपको वर्जन थ्री पॉइंट आपको डाउनलोड करना है। तो मैं यहाँ पे आपको सारा चीज़ इसीलिए करके दिखा रहा हूँ। आपको यहाँ पे थ्री लिख देना है तो आपका ये आ जाएगा थ्री पॉइंट थ्री। आपको यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है, क्योंकि जो ये वर्जन है आपका ये बहुत अच्छा काम करेगा और ए पी के ही लेना है आपको। तो हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं।
हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो डाउनलोड कर लेंगे फ्रेंड्स। और उसके बाद आपको एक और एपीके को डाउनलोड करना है, तो सारा स्टेप मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा आप। अगर इस वीडियो से आपको समझ में आया प्रॉपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो हम इसे फाइनली डाउनलोड कर दे रहे हैं। तो जानते हैं, हिस्ट्री में जाते हैं। मैं वॉइस के साथ आपको कर रहा हूँ कि कोई भी दिक्कत आपको ना हो। तो ये देख सकते हैं हमारा एक APK Apex launcher APK download हो रहा है। और आपको दूसरा जो डाउनलोड करना है फ्रेंड्स, ये हो चुका हमारा एक। अब यहाँ पे बैक जाना है और सिंपली हमें यहाँ पे लिखना है टेक्नो केयर एपीके। वही सर्च हो रहा है, तो थोड़ा सा इसे हम कट करेंगे और लिखेंगे टेक्नो, वेट करेंगे। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, टेक्नो एपीके आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो ये जो मेथड है आपको पहले से भी पता होगा, पर मैं यहाँ पे लाइव आपके सामने विथ प्रैक्टिकल तौर से आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो आपको टेक्निकल टेक्निकल एपीके आपको डाउनलोड कर लेना है। तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है और ये जैसे ही खुल जाएगा और डाउनलोड हो जाएगा। क्लिक here start download. ये दो एपीके आपको अपने पीसी में रन कर लेना है, या आप पहले से भी डाउनलोड कर लें सकते हैं। तो हम एक आपको एपेक्स लॉन्चर को इंस्टॉल कर देना है, सेटिंग में जाना है और यहाँ पे सोर्सेज को ऑन कर देना है और यहाँ पे कर देना है इंस्टॉल। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एपेक्स लॉन्चर को जो मैंने वर्जन आपको दिखाया है, आप अगर उस वर्जन को यूज़ करते हैं तो आई होप आपका कोई भी एरर नहीं आएगा, बट आप अपने हिसाब से वर्जन को ले सकते हैं। तो ये देख सकते हैं हमारा यहाँ पे एपेक्स जो लॉन्चर था वो हो चुका है। अब देर न करते हुए फटाफट हम जाते हैं फ्रेंड्स। अब आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में सारी चीज़ें आपको जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है एप्लीकेशंस में। यहाँ पे जाने के बाद आपको सिक्योरिटी में जाने के बाद आपको आपको ऑथर सिक्योरिटी में जाना है फ्रेंड। उसके बाद आपको जाना है डिवाइस एडमिनिस्टर। आप यहाँ पे देख सकते होंगे डिवाइस एडमिनिस्टर में आपको जाने के बाद आपको इसको कर देना है अभी डिसेबल कर देना है। फिलहाल अभी आपको इसको डिसेबल कर देना है। फिर आपको बैक जाना है और बैक जाने के बाद आपको जाना है एप्लीकेशंस में। तो एप्लीकेशंस में हम जाते हैं फ्रेंड्स। एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको सारा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो ऐप में जाना है। ऐप में जाने के बाद आप यहाँ पे ऑल कर दीजिए। थ्री डॉट में आइए, यहाँ पे ऑल ही है। तो ऑल में आने के बाद आपको जाना है गूगल, जितने भी गूगल, आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ आपने देखा होगा फ्रेंड्स की बहुत सारी चीज़ आपको डिसेबल करने के लिए बुलवा जाता है, पर फिर भी आप वहाँ पे नहीं करिए। आप केवल दो चीज़ कर दीजिए, एक गूगल प्ले स्टोर को कर दीजिए, यहाँ पे अभी हम कर देते हैं डिसेबल, और इसके बाद बैक आने के बाद हम यहाँ पे इसको भी गूगल प्ले स्टोर को भी कर देते हैं डिसेबल। तो इन दो ऐप को आप केवल डिसेबल कर दीजिए। आप एक ऐप को भी यहाँ पे डिसेबल कर देंगे तो भी हमारा काम हो जाएगा। तो ये फाइनली आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फिर आपको फ्रेंड्स क्या करना है, सिंपली बैक जाना है और जो हमने एपीके को डाउनलोड किया था उस एपीके को आपको फिर से रन कर देना है। टेक्नो केयर एपीके को हमने जो डाउनलोड किया था फ्रेंड्स, उस टेक्नो केयर एपीके को हम यहाँ पे रन कर देंगे। तो सेटिंग सेटिंग में जाने के बाद अलाउ, नेक्स्ट और नेक्स्ट कर देंगे, और सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स हम इसको अलाउ कर देंगे। अगर वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा होगा तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं कोई भी स्किप नहीं कर रहा हूँ, आपके सामने वही सेट है और लाइव प्रैक्टिकल आपके सामने यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा होगा फिर से, तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे नए अपडेट्स आपको तुरंत मिलते रहेंगे। तो ये फाइनली हमारा ये हो चुका है फ्रेंड्स। अब हमें जाना है, बैक जाना है, अब फिर से हमें जाना है सेटिंग में जाना है फ्रेंड्स। तो हम इसकी सेटिंग में जाते हैं, क्योंकि हम जितना हो सक रहा है उतना फास्ट काम कर रहे हैं यहाँ पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अकाउंट में। तो हमें जो हमारा अकाउंट है, एक आपको जीमेल अकाउंट यहाँ पे ऐड कर देना है। तो मैं यहाँ पे ऐड अकाउंट में जाता हूँ और यहाँ पे एक जीमेल अकाउंट में क्रिएट कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जीमेल का आ चुका है। तो मैं यहाँ पे एक आईडी डाल देता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो मैं स्किप करूँगा। आईडी डालने के बाद आपको प्रॉपर यहाँ पे फिर से मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को कोई भी मिस ना करिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक आईडी को डाल देता हूँ। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे गूगल अकाउंट लगा दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने यहाँ पे गूगल अकाउंट लगा दिया है। ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे गूगल अकाउंट लगा दिया है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो जो हमने डिसेबल किया था वो सारी चीज़ों को हमें इनेबल कर देना है। तो हम सबसे पहले हमने जो सिक्योरिटी में जा करके डिवाइस एडमिनिस्टर यहाँ पे पहले जाएंगे, हम यहाँ पे ऑथर सिक्योरिटी में जाएंगे। उसके बाद हमें जाना है यहाँ पे आ, यहाँ पे डिवाइस एडमिनिस्टर में जाना है। इसके बाद जो हमने इसको डिसेबल किया था हम यहाँ पे इसको एक्टिव कर देंगे फ्रेंड्स। एक्टिव करने के बाद बैक जाएंगे और जो दो एपीके हमने यहाँ पे डिसेबल किए थे उन दो एपीके को भी आपको इनेबल कर देना है। तो फ्रेंड्स हम जाते हैं और यहाँ पे जो हमने डिसेबल किया हुआ था, ये जो दो एपीके हमने जो डिसेबल किए हुए थे, इन्हें भी हम वन बाय वन इनेबल कर देंगे। तो इनेबल फर्स्ट हमने कर दिया और यहाँ पे सेकंड वाले को भी इनेबल हम कर देंगे। तो इनेबल हमने कर दिया है, यहाँ पे दोनों एपीके कोई भी डिसेबल पे नहीं है। अब आपको सिंपली करना क्या है, फ़ोन को कर देना है रिस्टार्ट। तो मैं फ़ोन को कर देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे रिस्टार्ट कर देता हूँ। वीडियो थोड़ी सी लंबी बन रही है पर मैं डिटेल के साथ कोई भी स्किप नहीं कर रहा हूँ फ्रेंड्स। ये बहुत पहले मेरे को वीडियो डाल देना चाहिए था बट मैंने नहीं डाला था, पर फिलहाल कोई बात नहीं है। अगर आप वीडियो आपका बाईपास नहीं हो रहा है, एरर आ रहा है, तो आप हमारे इस ट्रिक को अपनाइएगा, आप हंड्रेड एंड टेन परसेंट आप सोल्यूशन आपको मिल जाएगा फ्रेंड। तो फाइनली अब ये थोड़ा सा जैसे स्टार्ट होगा तो मैं कोई भी वीडियो स्कोप नहीं कर रहा हूँ, सारा आपके सामने लाइव प्रैक्टिकल कर रहा हूँ जिससे कि आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आए। तो फ्रेंड्स चलिए जैसे फटाक से ही हो जाता है, तो आई होप मैं जो डिटेल के साथ आपको वीडियो दे रहा हूँ, कंटेंट दे रहा हूँ, तो अगर आई होप आपको समझ में आ रहा है फ्रेंड, तो हमारे चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट करके बताइए कि ये ट्रिक आपकी काम कर रही है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब में तो आपको देखने को मिल जाता है। तो फटाफट चलिए मैं उसको बातें भी करते हैं और हम काम भी करते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमें नेट को कनेक्ट रहने देना है, नेट को कनेक्ट कर देना है। अब करना है नेक्स्ट, यहाँ पे हम करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे सारे टर्म एंड कंडीशन को कर देते हैं एग्री। और फाइनली देखिए चेकिंग फॉर अपडेट्स, इसमें आपका नेट स्पीड थोड़ा अच्छा होना चाहिए, थोड़ा और फास्ट काम होगा। तो चलिए बने रहें इस वीडियो में ऐसे ही। फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पे तो हमें इसे करना है नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद जो हमने जीमेल लगाया था वही जीमेल यहाँ पे रिकमेंड कर रहा है, तो हमने यहाँ पे कर दिया है गेट इन अकाउंट इन्फो। अब ये हमारा वेरीफाई करेगा और सारा चीज़ हमारा ये hundred and percent job done हो चुका है। तो अगर आपका ये प्रोसेस हो जाता है, अगर ये वीडियो आपको ट्रिक काम कर जाती है तो आप बिल्कुल ही हमारे चैनल में और भी ऐसे कई सारे वीडियो डले हुए हैं, जैसे एम ट्वेंटी, एम टेन और कई सारे ऐसे जो रेडमी का मैंने सिक्स से latest M I account bypass without dongle, किसी भी डोंगल नहीं यूज़ किया है और हमने एम आई अकाउंट को रिमूव किया हुआ है फ्रेंड्स विदाउट डोंगल। तो आप हमारे चैनल में जाइए और इसे वॉच कीजिए। सिक्स से रिलेटेड एफ आर पी भी बाईपास है विदाउट डोंगल, वहाँ पे किसी भी एनी डोंगल से आप एफ आर पी और यहाँ पे एम आई अकाउंट जो मस्त था रेडमी सिक्स ए और सिक्स की, तो आप बहुत ही ईजिली तरीके से रिमूव कर सकते हैं। जस्ट ए सेकेंड, और ये हम करते हैं not now, और यहाँ पे हम करते हैं, इसके बाद करेंगे नेक्स्ट, मोर मोर, अब यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट, एक्सेप्ट कर देंगे और यहाँ पे चेकिंग फिर से कर रहा है तो यहाँ पे कर देंगे स्किप, देते हैं इंस्टॉल, अब यहाँ पे कर देते हैं फिनिश, और ये फाइनली हमारा ये अनलॉक हो चुका है। तो फ्रेंड्स बस थोड़ा सा जस्ट ए सेकेंड, तो देख सकते हैं हमारा ये जॉब डन हो चुका है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये हमारा जॉब डन हो चुका है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलें हमारे Smart Telecom चैनल को। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो ये फाइनली अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।